श्री राधे दोस्तों। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, क्या आपको याद है, कल मेरे terrace garden का कोई भी लॉन्ग वीडियो नहीं आया और इसी बीच मैंने अपने terrace garden में काफ़ी सारे बदलाव कर दिए हैं। मतलब अपने terrace garden पर काफ़ी सारे नए नए plants को ऐड कर दिया है। तो अब मैं सोच रही हूँ क्यों ना आज की इस लॉन्ग वीडियो में आप सबको कुछ और बताने से पहले यही बताया जाए और साथ में यही दिखाया जाए कि मेरे terrace garden पर क्या क्या बदलाव हुए हैं। मतलब मैंने कौन से plants को ऐड कर दिया है आप सबकी एब्सेंस नहीं तो जब वो प्लांट ग्रो अप होंगे और कुछ इस तरह से क्यूट सी फ्लावरिंग करेंगे तो आप सब तो मुझे ढेर सारे क्वेश्चन करो कि ये plants आपने कब लगाए, हमें तो बताया ही नहीं। तो मैं आप सबके साथ धोखाधड़ी नहीं करना चाहती हूँ, इसीलिए आज की इस लॉन्ग वीडियो में जानेंगे कि मैंने अपने terrace garden पर क्या क्या बदलाव किए हैं और साथ में किन किन पौधों में से नए नए फूलों का जन्म हो रहा है। क्योंकि विंटर सीजन चल रहा है तो विंटर सीजन के काफी सारे plants मेरे गार्डन में ग्रो अप हो रहे हैं और उनके कुछ इस तरह से प्यारे प्यारे से फूल भी निकल रहे हैं। तो बिना देरी किए इस प्यारी सी वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो मेरे terrace garden की एंट्री कुछ इस तरह से है और एंट्री गेट से ही शुरुआत हो जाती है हमारी इस गुलदाउदी की कटिंग की। और इसका एक छोटा सा फ्लावरिंग पॉइंट था जिसमें कुछ इस तरह से फूल खिल रहा है। हाँ जी, ये जो आप तीन चार कलियां सी देख रहे हैं ना, ये गुलदाउदी का फ्लावर निकल रहा है। मतलब मेरी छोटी सी छोटी कटिंग भी ना हार नहीं मानती है। ये भी कहती हैं कि हम भी किसी से कम नहीं हैं। उसके बाद ये डायंथस की कटिंग जो लगाई थी ना मैंने, देख सकते हैं आप सभी अच्छे से ग्रो अप हो रही हैं और मुझे लग रहा है कि अभी तक अभी इनको धूप में रख देना चाहिए। बट यहाँ पे ना देख सकते हैं आप फोर थर्टी हो चुके हैं, अभी भी धूप है और फुल डे भी रहती है, तो फिलहाल इसे यहीं पे रहने देते हैं। जब अच्छे से और अच्छे से ये ग्रो अप होने लग पड़ेगी तब मैं इसे धूप में शिफ्ट कर दूंगी। उससे आगे बढ़ेंगे तो कमल के पौधे, कमल नहीं यार गुलाब के पौधे में से काफी सारी शूटिंग्स निकल आई हैं और डे बाय डे इसकी ग्रोथ भी काफी अच्छे से हो रही है। और सच कहूँ तो पक्षियों में ना एक अनोखी सी सेंस होती है, मतलब एक अनोखी सी, क्या कहूँ मैं, शब्द नहीं बचा है मेरे पास। आप देख सकते हैं मैंने बाल्टी में लगाए हैं ये मटर और मटर के दाने उत्पन्न हो गए, मतलब तैयार हो गए। तो इन चिड़ियों को, इन पक्षियों को पता नहीं कैसे पता चल गया। इतने गार्डन में, मतलब इतना ये गार्डन मेरा भरा हुआ है ना, इनमें से कुछ भी नहीं खाती, बस खाने वाली चीजों को इनको पता नहीं कैसे पता चल जाए और डायरेक्ट उसी पे अटैक किया और किसी को कुछ नहीं किया इन्होंने। सच्ची तो इनमें भी भगवान ने पता नहीं कौन सी सेंसेस दी हुई है ये। चलो कोई बात नहीं, ये ही खा ले। वैसे भी इन तीन चार मटरों से मेरा क्या ही बनेगा। उसके बाद मूलियां भी काफी अच्छे से ग्रो अप हो रही है। मेरा छुई मुई बेचारा छुई मुई की तरह ऐसे डेड सा हो गया। अब मुझे लग रहा है इसका सीजन जा चुका है, बट फिर भी इस पॉट में काफी सारे plants हैं जो छुई मुई की कमी को पूरा कर रहे हैं। उसके बाद ये ढेर सारा पालक लगाया है और पालक की मैंने कटिंग की है और मुझे अब देखने को मिल रहा है कि अब ये काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहा है। और साथ में बीच में आप ये कांटेदार पौधा देख रहे हैं तो ये पौधा को पता कौन सा है? हरी गुलाब की कली है ये। और ये ग्रो भी हो रही है कुछ इस तरह से। और गुलदाउदी भी भाई किसी से कम नहीं है, हर जगह में से मतलब जो भी गुलदाउदी की कटिंग्स लगाई हैं सभी कुछ इस तरह से खिल रही हैं, मतलब खिलना शुरू हो चुकी हैं। चलो मेन मेन चीज दिखाती हूँ, बाकी आप देख लीजिए इस बंजर सी टोकरी में मैंने ये बड़ा सा डेलिया का plant ऐड किया है, जिसका कुछ इस तरह से अब फ्लावरिंग पॉइंट भी आ चुका है। मतलब बस कुछ ही दिनों का इंतजार और ढेर सारे डेलिया के फूल भी खिलेंगे हमारी इस बड़ी सी टोकरी में। तो ये थोड़ा सुनसान सा ना लगे इसलिए साथ में गेंदे के plants भी ऐड कर दिए हैं मैंने। और यहाँ पे धूप काफ़ी ज़्यादा होती है, उसकी वजह से थोड़ा सा बर्न हो चुका है ये, पर चलो कोई बात नहीं, ये फिर से हम इसे ठीक कर देंगे। और एक और ये पौधा लगाया है और इसके भी अभी फूल खिलने वाले हैं। और पूरी तरीके से मर चुके इस गेंदे को plant, गेंदे के plant को जो हमने ठीक किया था, ये भी देखिए इसके भी छोटे छोटे से फ्लावरिंग पॉइंट्स निकल रहे हैं। बस थोड़े दिनों का इंतजार और, और ये भी फूलों से भर जाएगा। और ये वाला गुलदाउदी भी देखिए कितना प्यारा सा लग रहा है, अलग अलग कलर्स की शेड में निकल रहे हैं। ये देख सकते हैं आप, टॉप पे इसकी येलोइश है, फिर ये ब्राउनिश एंड then फिर से येलो, काफी प्यारा सा कॉम्बिनेशन है ये। उससे आगे बढ़ेंगे तो बढ़ते चलिए बढ़ते चलिए, अभी तक कोई बदलाव नहीं है, मतलब पौधे ग्रो हो रहे हैं, बाकी एक्स्ट्रा कुछ नहीं है। और ये वाली गुलाब की कटिंग देखिए, आप सभी कहते हैं हमारी ग्रोथ नहीं होती, बट मेरी कटिंग्स देख सकते हैं आप, सिंपल से तरीके से लगा, मतलब कुछ भी नहीं करती यार, सिंपली कटिंग लाती हूँ और पॉट्स नहीं होते हैं तो किसी भी पॉट में फंसा देती हूँ और फिर कुछ इस तरह का रिजल्ट मिल जाता है। बट ये बात है, फुल केयर करती हूँ, पानी टाइम टू टाइम, खाद time to time and pesticide भी टाइम टू टाइम, बस ये बात है इनके साथ। और ये वाले गेंदे के plant भी मैंने बचाए थे करने से, मतलब इनकी पत्तियां ना काली पीली पड़ रही थी, तो ये भी बीमारी होती है, आप नीम ऑयल का स्प्रे करेंगे ना तो ये बीमारी पूरे तरीके से भाग जाती है। और साथ में अपने ना पौधों को कुछ इस तरह से आप हिलाया करें इनको, ताकि कोई इंसेक्ट वगैरह जो है या कुछ अनदर कुछ भी है चीज़, वो झड़ के नीचे गिर जाए और आपका plant खराब होने से बच जाएगा। और ये देखिए भाई, हमारे इस कबाड़ के जुगाड़ में मैंने लगाया था ये डेलिया और अब इसके फ्लावरिंग पॉइंट्स आ रहे हैं। सच्ची बहुत ज्यादा वाली खुशी हो रही है क्योंकि फूलों से भरने वाला है अब हमारा ये प्यारा सा गार्डन। और भाई गेंदे ने तो सच में कमाल ही कर दिया है, बहुत ही प्यारा सा ये गेंदे का plant और फूल देखो बेशुमार लगे हुए हैं। और आप सबकी एब्सेंस में मैंने हरे कमल के पौधे भी ऐड कर दिए हैं, देखिए कितने प्यारे से लग रहे हैं ये। इसके बाद आपके एब्सेंस में ये गुलदाउदी भी कुछ इस तरह से खिल चुका है, काफी प्यारा सा है ये भी। उसके बाद ये तो मैंने आप सबके साथ ही से यहाँ पे लाया था, ये है हमारे गेंदे के plant जो कि मरते मरते बचे मेरी फैमिली वालों के हाथों से। और बाकी देखिए साथ साथ में देखते चलिए, कुछ क्वेश्चन पूछना होगा तो कमेंट सेक्शन में बता देना। हाँ जी, और अब देखिए इस बड़े वाले पौधे को, ये पता किसके पत्ते, नेस्टूरियम के पत्ते नहीं यार, ये पौधा ही नेस्टूरियम का है, जिसे मैं आज अपने प्रकृति की नर्सरी से लाई हूँ। मतलब मैं रहती हूँ हिमाचल प्रदेश में, तो यहाँ पे ना रास्ते में कई सारे पौधे मिल जाते हैं ऐसे ही लगे हुए। तो आज मेरे मन में ख्याल भी आ रहा था कि कहीं से प्लांट मिल जाए और भगवान जी मेरी बहुत जल्दी सुन लेते हैं और कुछ इस तरह से मुझे इतना बड़ा वाला प्लांट नेस्टूरियम का दे। तो जड़ों के साथ ही मैं इसे लेकर आई थी, एक नहीं दो लेकर आई थी, दूसरा वाला भी थोड़ा छोटा, बट चलो इसे ग्रो हम कर देंगे। और एंट्री में ही हमारा लगा हुआ है बहुत ही सुंदर प्यारा सुशील, मतलब जितने वर्ड्स कहेंगे उतने कम है। बहुत ही प्यारा सा ये गुलदाउदी का पौधा है, गुलदाउदी के फूल हैं, देखिए प्यारे लग रहे हैं ना। और साथ में ये भी नए वाले गुलदाउदी, ये मेरी बहन लेकर आई थी। ये देखिए कितना प्यारा सा है ना ये लाइट पिंक कलर का, और ये मंजेंटा कलर। अब यार एक बार वो वाला डायलॉग तो बोल दो, so beautiful so elegant just looking like a wow. ये वाले भी देखिए धीरे धीरे करके अब इनके भी फूल खिलने लग पड़े हैं और ये गजेनिया इसकी ग्रोथ हो रही है, ये देखिए। आगे बढ़ेंगे तो आगे भी हमें कुछ इसी तरह का दृश्य देखने को मिलेगा। गुलदाउदी खिल रहे हैं, येलोइश के येलोइश भी सारे मतलब हर प्रकार के खिल रहे हैं। छोटे छोटे कंटेनर्स पे नज़र डालिए, ये वाले छोटे 5.5 इंच में लगाया है मैंने ये गेंदे का प्लांट और इसकी ग्रोथ भी अच्छे से चल रही है, फ्लावर खिल चुका है कुछ इस तरह का। और ये वाले पौधे फ्लावरिंग करने पे आ ही नहीं रहे, <laughs> मतलब पता नहीं कब फ्लावरिंग करेंगे, इंतज़ार काफ़ी ज़्यादा करवाते हैं मुझसे मेरे पौधे। कैलेंडुला भी फ्लावरिंग कर चुका है, फ्लावरिंग क्या शब्द निकल रहे हैं मेरे, मतलब जब मैं स्पीड से बोलती हूँ ना तो हो जाता है यार कभी कभी। ये वाले कैलेंडुला तो ऐसे छा रहा है ना कि बस इसने छाना ही है कि फूल नहीं खिलाने इसने। अब फूल खिलना शुरू कर दो। और ये तो भाई पता क्या है, क्या है ये यार, मैं भूल गई, सच में भूल गई, मुझे पता था इसका नाम, ये इसकी तरह है, इसकी तरह, मेरे को नाम नहीं याद आ रहे यार, क्या नाम था इनका। ऐसे ही होता है मेरे साथ, भूल जाती हूँ यार, क्या करूँ। उसके बाद ये meesho flower seed मैंने ट्रांसप्लांट कर दिए, नेस्टूरियम के plants कुछ इस तरह से बड़ी वाली ट्रे। उसके बाद देखेंगे आप तो आपको मिलेंगे ये दो प्यारे से मटके जो कि दिवाली वाले दिन से ऐसे ही पड़े हुए थे। तो मैंने कुछ इस तरह से इनका इस्तेमाल कर लिया अपने terrace garden. आज मैं सोच रही हूँ ना इनकी डायरेक्शन चेंज करके रख दूँ, मैंने उस दिन भी कहा था वीडियो में रखूँगी इनको नई जगह पे, तो ना छाया भरे स्थान में रखती हूँ क्योंकि ये कटिंग है, ठीक है, तो वहाँ पे तो धूप पड़ रही है तो यहाँ पे रख देती हूँ। यहाँ पे थोड़ी कम है और क्या है, क्योंकि यहाँ पे तो धूप होगी ही होगी, चाहे जिस मर्जी कोने में चले जाओ। तो दूसरे को भी कुछ इसी तरीके से रख देती हूँ। और इसका नाम भूल गई यार मैं, नाम कमेंट कर देना, याददाश्त कुछ ज़्यादा ही कमज़ोर हो रही है। यहाँ पे रख देती हूँ, यहाँ पे इसकी छाया में पलेगा ये। तो दोस्तों देखा ना, आपकी एब्सेंस में इतने ज़्यादा काम हो गए हैं मेरे terrace garden पर। अब आप सबको पता चल गया ना, अब बाद में मुझे मत कहना कुछ भी। अब आप जल्दी से एक प्यारा सा कमेंट करके बताइए कि आपको मेरे terrace garden के ये पौधों का नया रूप, मतलब उनके जो प्यारे प्यारे से फूल खिले हैं और साथ में जो मैंने नए प्लांटर्स ऐड किए हैं, नए plants ऐड किए हैं, आप सबको वो कैसे लगे, क्योंकि ये सारी चीजें आप सबको अच्छा लगना काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आप सभी मेरे डियर सपोर्टर्स हैं, मेरे व्यूअर्स हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, मेरी यूट्यूब फैमिली है। अब ज्यादा बातें ना करते हो, आप सबको ज्यादा मस्के ना लगाते हो, आज की इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं और आप सभी को मिलते हैं कल। तो इसीलिए आप सभी को जय श्री राधे, जय श्री राम।